तुलसी विवाह और एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसे प्रभु शालिग्राम और माता तुलसी की जोड़ी अजर अमर है और जन्म जन्मांतर से चली आ रही है, वैसे ही मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि मेरी, आपकी और सबकी जोड़ी जन्म जन्मांतर तक बनी रहे। तो इस अवसर पर मैंने बनाई थी मखाना की खीर और चावल की खीर। इस अवसर पर आप कोई भी तामसिक भोजन ना करें, प्याज, लहसुन इस सब का सेवन ना करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो फलाहारी खाना ही खाएँ। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ चावल की खीर। इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है, लगभग सौ ग्राम के करीब चावल लिया है, पाँच से छः बादाम लिए हैं, पाँच से छः काजू लिया है, थोड़ी सी किशमिश ली है, एक छोटी कटोरी मैंने नारियल का पाउडर लिया है और साथ में मैंने लिया है केसर। तो दूध को मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था और इसको ठंडा कर दिया था। इससे हमारे दूध के ऊपर थोड़ी सी मलाई आ गई है, तो इससे हमारी खीर बहुत ही अच्छी बनती है। फिर मैंने दूध को क्या किया है कि लो फ्लेम पे गैस पे चढ़ा दिया है और मलाई को दूध में अच्छे से मिक्स किया है। इससे ऐसा प्रोसेस करने से हमारी खीर बहुत ही टेस्टी और गाढ़ी बनती है और उसमें आपको मावा का टेस्ट भी आता है। फिर मैंने दूध चावल को पहले से ही धो लिया था, उसमें मैं दूध को डाल दूँगी। आप सोचोगे एकादशी के दिन चावल का सेवन नहीं करते हैं, लेकिन पंडितों ने बोला है कि अगर आपको खीर बनानी है तो आप चावल की खीर बना सकते हो। और इसके लिए आपको क्या करना होता है कि चावल को धो के आप उसको दूध में सोक कर दो। दूध में फुला देने से फिर आप वो खीर बना के खा सकते हो। दूध जब हल्का सा बॉयल हो गया तो मैंने इसमें केसर के पाँच छः पत्तियाँ डाल दी हैं और उसको दूध के साथ अच्छे से मिक्स करूँगी। इससे दूध में केसर का टेस्ट आ जाएगा। आप देखो दूध का कलर भी चेंज हो गया है, केसर दूध में बहुत अच्छे से घुल गया है। तो इस स्टेज पे और आप देखो दूध की क्वांटिटी भी कम हो गई। तो अब मैं अब इसमें मैं एक छोटी कटोरी लगभग चार चम्मच के करीब चीनी ऐड कर दूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली घटा बढ़ा भी सकते हो। इस स्टेज में चीनी ऐड करने से इसमें सोनापन का टेस्ट आता है और खीर बहुत ही टेस्टी लगती है। फिर मैं दूध और चावल जो मैंने सोक करके रखा था उसको इसमें ऐड कर दूँगी और एक बार इसको अच्छे से मिला लूँगी और लो फ्लेम पे छोड़ दूँगी। दो से तीन मिनट चावल और दूध को पकने के बाद मैं इसमें जो सारे ड्राई फ्रूट्स थे उसको मैंने बारीक काट लिया है और वन बाय वन करके इसमें ऐड कर दूँगी। तो सबसे पहले मैंने इसमें कटे हुए बादाम को ऐड किया है, उसके बाद मैंने इसमें कटे हुए किशमिश को ऐड किया है, उसके बाद मैंने इसमें एक छोटी कटोरी नारियल का पाउडर ऐड किया है और लास्ट में मैंने इसमें कटे हुए काजू को ऐड किया है। और इन सबको दूध में ऐड करके एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और लो फ्लेम पे खीर को छोड़ दूँगी। खीर अपने आप पकती रहेगी और आपको बिल्कुल खीर को गैस पे डाल के भूल जाना है और जब भी आप इधर से उधर गुजरो तो एक बार बस उसको हिला देना है। खीर आपकी पक रही है, आप देखो खीर में दूध की क्वांटिटी धीरे धीरे कम हो रही है और बिल्कुल अच्छे से हमारी खीर पक के तैयार हो गई है। तो मैं इस स्टेज में इसको, ये लगभग पाँच से दस मिनट के के बाद की बात है, तो मैं चेक करके देख लूँगी कि हमारा चावल पका है कि नहीं। चावल बहुत अच्छे से पक गया है और आप देखो दूध कितना कम हो गया और खीर कितनी गाढ़ी बन गई है और सारे ड्राई फ्रूट्स आपको दिख रहे हैं और इसका कलर भी एकदम वाइट से क्रीम हो गया है, जो शो कर रहा है कि हमारी दूध बिल्कुल रबड़ी के स्टाइल में पक गई और खीर हमारी बिल्कुल रबड़ी जैसी लग रही है। ये बहुत ही टेस्टी खीर बनी थी। अब मैं मखाने की खीर बनाऊँगी। इसके लिए मैंने एक बड़ी कटोरी मखाना को ड्राई रोस्ट कर लिया। इसमें मैंने कोई भी घी या रिफाइंड ऐड नहीं किया है और टाइम टू टाइम मैंने चेक किया है। तो जब भी मखाना रोस्ट हो जाए तो इसका एक ही साइन है कि जब आप उसको तोड़ोगे तो वो चटक के आवाज़ करेगा। मखाना हमारा अच्छे से रोस्ट हो गया है तो उसके बाद मैंने कढ़ाई को फ्लेम से नीचे उतार दिया है और मखाना को, आधे मखाने को मैंने ग्राइंड करके उसका एक पाउडर बना लिया है। यहाँ पे मैंने लगभग साढ़े सात सौ ग्राम के करीब दूध लिया और इसको मैं थोड़ा गाढ़ा भी कर दिया है। दूध की क्वांटिटी कम हुई है तो इसमें मैंने फिर केसर ऐड कर दिया है। केसर को अच्छे से दूध के साथ बॉईल किया तो इससे खीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे इसको बॉईल करूँगी और जैसे जैसे केसर मेल्ट होगा दूध का कलर भी चेंज हो जाएगा और दूध की क्वांटिटी भी देखो थोड़ी सी कम हो गई है। तो इस स्टेज पे मैं इसमें एक कटोरी के करीब चीनी ऐड कर दूँगी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से घटा बढ़ा भी सकते हो। एक कटोरी चीनी ऐड करने के बाद दूध में उस, मैं उसको अच्छे से मिक्स करूँगी और जो पाउडर मैंने मखाना का बनाया था उसको इसमें ऐड कर दूँगी। आप देखो दूध की क्वांटिटी कितनी कम हो गई और मखाना डालने के बाद जो साबुत मखाने थे उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स करूँगी। उसके बाद इसमें मैं नारियल का पाउडर, काजू, बादाम, किशमिश जो ड्राई फ्रूट्स मैंने काट के रखे उसको इसमें ऐड कर दूँगी और एक बॉयल लाऊँगी। मखाना का खीर बहुत जल्दी पक जाता है और हमारा मखाना का खीर बन के तैयार हो गया है। तो उसके बाद फिर से मैं इसमें थोड़ा सा केसर डालूँगी और आप देखो हमारा मखाना का खीर मखाना का खीर और चावल का खीर बनकर तैयार हो गया है। तो आप भी अपने घर में बनाओ और खाओ और मेरे चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Thank you for watching.